Hello viewers, आज हम करेंगे CBT exam, combined higher secondary level exam, RRB exam का सम्स। तो देखिए ये जो सम्स है ये राइट सर्कुलर कोन से है। तो क्वेश्चन क्या है, the circumference of base of a right circular cone is 88 centimetre. तो किसी कोन का उसका सर्कमफ्रेंस यानी परिसीमा, उसका बेस का परिसीमा 88 सेंटीमीटर दिया हुआ है। और if the height of cone is 28 centimetre, height, height भी दिया हुआ है, then what is the curve surface area of the cone. हमें कर्व सरफेस एरिया उस कोन का निकालना है। तो चलिए सॉल्यूशन करते हैं। सॉल्यूशन, तो सबसे पहले सर्कमफ्रेंस ऑफ, नीचे कोन का बेस होता है सर्कल में, तो सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल लिखते हैं। Circumference of base of cone ये हम दिया हुआ है is equal to 88 centimetre, 88 centimetre already दिया हुआ है। तो बेस होता है, कोन का बेस होता है सर्कल में, तो सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल होता है 2 pi r formula, circumference of the circle is equal to 2 pi r, क्योंकि उसका बेस होता है सर्कल, सर्कल फॉर्म में, इज इक्वल टू 88 सेंटीमीटर। ठीक है, देखिए अगर एक कोन अगर हम बनाएं यहाँ पर, देखिए कोन का ये बेस सर्कल फॉर्म में है, ठीक है, तो दो circumference of circle is equal to formula होता है 2 पाई आर. तो 2 बैठा देते हैं, पाई का वैल्यू कितना है 22/7, ये हमें पता है 22/7, ये बैठा दिए। आर हमें ये आर निकालना है, आर यानी रेडियस निकालना है, ठीक है। अब देखिए ये कैंसिल होगा, 22 वन जा 22, 22 फोर जा 88। अब देखिए फिर यहाँ पे कैंसिल होगा, 2 वन जा 2, 2 टू जा 4, ये भी कैंसिल हो गया। तो क्या बचा यहाँ पर, यहाँ से बचा ऊपर में आर, और ये 7 हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दें तो कितना हो जाएगा, is equal to 2 already है into 7 by the cross multiplication. ठीक है, ये 7 हम यहाँ मल्टीप्लाई कर दिए तो क्या हो गया, 2 इंटू 7, तो two seven is equal to 14 centimetre. ठीक है, ये मेरा रेडियस, रेडियस यानी अर्धव्यास। ठीक है, ये सर्कल का सेंटर हो तो ये रेडियस हमें मिल गया। और हमें हाइट भी पता है, हाइट दिया हुआ देखिए 28 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे अगर बता रहे देखिए ये एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म में फॉर्म में ये ये है, ठीक है, आपको दिख रहा है ये राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म में है, ठीक है। इसका हमको ये हाइट भी पता है और बेस भी पता है। बेस यानी रेडियस फोर्टीन सेंटी फोर्टीन सेंटीमीटर और हाइट पता है हमें कितना, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर ये दिया हुआ है। तो हमें क्या निकालना है, ये ये स्लांट हाइट यानी हाइपोटेनस। तो पहले हम फॉर्मूला लिख देते हैं। ये hypotenuse is equal to H is equal to, ये फॉर्मूला होता है root over of P square perpendicular square plus base square, root over of perpendicular square plus base square. तो परपेंडिकुलर स्क्वायर पी कितना है 28, क्योंकि हाइट दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर हाइट दिया हुआ है कोन का 28, और बेस हम निकाले रेडियस यानी 14 स्क्वायर का होल रूट। तो 28 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, तो तो 28 का स्क्वायर करेंगे तो 784 आएगा। 28 इंटू ट्वेंटी एट आप करके देख लीजिए, ठीक है। 14 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा 196, ठीक है, आप एक बार मल्टीप्लाई करके देख देख सकते हैं। रूट ओवर ऑफ ए रूट था, हमने रूट दे दिया। अब seven eight four plus one nine six करेंगे तो कितना आएगा 980, ठीक है, आप ऐड एडिंग करके देख लीजिए। अब ये 980 आया, हमको 980 का हमको स्क्वायर रूट निकालना है। तो पहले हम इसको हम प्राइम फैक्टर मेथड से करते हैं। देखिए अगर हम टू से डिवाइड करें इसको, टू फोर जा एट, टू नाइन जा एटीन, टू जीरो जीरो। अब देखिए फिर ये टू से डिवाइड होगा, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन। अब ये फाइव से डिवाइड होगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, और फिर ये सेवन से डिवाइड हो रहा है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो देखिए सेवन सेवन एक पेयर में है, टू टू पेयर में है। तो हमें पता है अगर रूट के अंदर अगर कोई नंबर पेयर में रहता है यानी जोड़ी में रहता है तो बाहर आ जाएगा, यानी टू बाहर आ गया और फाइव बाहर आ गया, सॉरी सेवन बाहर आ गया, टू और सेवन बाहर आ गया तो क्या बचा, फाइव सिर्फ अंदर में बच गया, ये फाइव अंदर में बच गया तो फाइव लिखेंगे, ठीक है। और टू और सेवन पेयर में इसलिए बाहर आ गया, तो टू सेवन जा कितना होगा फोर्टीन, फोर्टीन रूट फाइव, ये मेरा ये स्लांट हाइट, ठीक है, स्लांट हाइट ये मिल गया। स्लांट हाइट हम इसको लिख सकते हैं यहाँ पे स्लांट हाइट, स्लांट हाइट इसको हम लोग डिनोट करते हैं किससे, एल से, small L, slant height small L से डिनोट करते हैं। तो हमें क्या निकालना है, curve surface area of cone. तो हम शॉर्ट में लिखते हैं सी एस ए यानी curve surface area, ऑफ कोन, ये हमको हमें निकालना है, इज इक्वल टू, ये फॉर्मूला होता है pi R L, curve surface area of cone formula होता है पाई आर एल, ठीक है। तो पाई का वैल्यू हमें पता है कितना है, ट्वेंटी टू बाई सेवन, ये हम बैठा दिए। आर, आर हमने निकाला फोर्टीन सेंटीमीटर, तो फोर्टीन यहाँ पे लिख देते हैं। और एल कितना है, एल अभी हमने निकाला फोर्टीन रूट फाइव, तो फोर्टीन रूट फाइव लिखते हैं। तो ये कटेगा, देखिए सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा fourteen, twenty two into two forty four, forty four into fourteen, तो फोर्टी फोर इंटू फोर्टीन करने से मेरा आया six hundred sixteen, six hundred sixteen, और ये रूट फाइव था, ये रूट फाइव हम दे दे दिए सेंटीमीटर, क्योंकि सेंटीमीटर में है। तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन देखिए ये है क्या ऑप्शन में, तो टू नंबर देखिए, टू नंबर ये है ऑप्शन में सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन, तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन क्या होगा आंसर। अगर आपको मेरे video पसंद आता है तो मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। और थोड़ा video अगर लंबा लंबा हुआ है क्योंकि मैं एक एक स्टेप्स बताया हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए, ठीक है। धन्यवाद video देखने के लिए।